हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और हर बार की तरह आज भी हम आपके सामने जो है hydraulics का या फिर कह सकते हैं fluid mechanics का एक नया लेक्चर आपके सामने लेके आए, जिसमें हमारा टॉपिक है Hydraulic ram. तो जो बच्चे assistant motor vehicle inspector exam की तैयारी कर रहे हैं या फिर जो बच्चे अदर गवर्नमेंट टेक्निकल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसकी preparation कर रहे हैं, तो वो बच्चे हमारे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अपनी preparation को बेटर करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपका Hydraulic ram का है। तो आज हम Hydraulic ram के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे और साथ में फिर उसके एमसीक्यू क्वेश्चंस को देखेंगे। और ये टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हमारा जो चैप्टर चल रहा है आपका hydraulicdevices का चल रहा है या फिर fluidmachinery का जैसे कह सकते हैं आप, या हाइड्रोलिक मशीनरी का कह सकते हैं आप, जिसमें कि हमने अभी प्रीवियस क्लासेस में जो है हमने आपका जो है प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड का चैप्टर कंप्लीट किया है, हमने प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट का चैप्टर कंप्लीट किया है, आपका फ्लूइड फ्लो का चैप्टर कंप्लीट किया है, पास्कल लॉ, कंटिन्यूटी इक्वेशन, डिस्चार्ज, आपका रेट ऑफ फ्लो और आपका वेंचुरी मीटर, बर्नौलीज थ्योरम है ना, और जो मेन मेन पॉइंट टॉपिक्स हैं वो सारे हमने कवर किए हैं। और अभी जो हमारा चैप्टर चल रहा है वो आपका हाइड्रोलिक मशीनरी का या फिर कह सकते हैं आपका fluidmachinery का चल रहा है, जिसमें कि हमने लास्ट क्लासेस में हाइड्रोलिक प्रेस, उसके बाद आपका जो है हमने लिया था हाइड्रोलिक जैक, और आज हम ले रहे हैं आपका Hydraulic ram. ओके, तो आज की क्लास में Hydraulic ram के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये आपका Hydraulic ram का जो है एक डायग्राम है, यहाँ पर ये, ये मैनुअल डायग्राम बनाया हुआ है, कंप्लीट कंस्ट्रक्शन के रूप में दिखाया गया है, जिसमें कि आप देखिए यहाँ पर आपका वाटर टैंक है, ये आपका डिलीवरी टैंक है। आपको इस टैंक से वाटर को इस टैंक में डिलीवर करना है विदाउट यूजिंग पंप, ठीक है ना। तो Hydraulic ram जो है आपका ऐसे एक ऐसी डिवाइस है जो कि विदाउट यूजिंग पंप वाटर को जो है आपका लिफ्ट करने का काम करता है, ठीक है। और वाटर को एक पोजीशन से एक हाई पोजीशन पर जो है ट्रांसफ़र करने का काम करता है, ठीक है ना। तो आपका Hydraulic ram का वहाँ पर यूज़ करते हैं। अगर आपको इसकी कंप्लीट वर्किंग देखनी है Hydraulic ram की, तो आपको जो है मैं इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें कि मैंने जो है Hydraulic ram की कंस्ट्रक्शन, उसकी वर्किंग, उसकी एडवांटेज, उसकी डिसएडवांटेज, उसकी एप्लीकेशन डिटेल में मैंने जो है वहाँ पर समझाया हुआ है। कम से कम आठ मिनट का जो है वो वीडियो है और ये ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड है, तो इसलिए मैंने उसका लेक्चर जो है दोबारा से जो थ्योरी वाला पार्ट है मैं उसको यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो आप जो है इस लेक्चर को अटेंड कर सकते हैं। इसका जो ये वीडियो का जो लिंक आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ये लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नीचे, ठीक है। तो अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको construction and working of hydraulic ram के नाम से आपको जो है लेक्चर मिलेगा। आपने उस लेक्चर को अटेंड करना है, कंप्लीटली थ्योरी का लेक्चर है, आठ से नौ मिनट का लेक्चर है, उस लेक्चर को अटेंड कर लीजिए। उसके बाद जो इसके एमसी क्वेश्चन है आप उन्हें कर लेंगे तो आपको जो है इस टॉपिक से रिलेटेड जो एमसी क्वेश्चन हैं उनकी preparation आपको अच्छे से हो जाएगी। ओके, तो मैं जो इसकी construction, working, advantage, disadvantage, application, limitations वगैरह मैं यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। अब इसके एमसीक्यू क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, the hydraulic ram is a device used, तो किस लिए यूज किया जाता है? To accelerate water flow, to lift water without electric motor, to for lifting heavy loads, all of the above. तो मैंने अभी आपको बताया था हाइड्रोलिक जो Hydraulic ram है आपका वो क्या करता है, विदाउट यूजिंग इलेक्ट्रिक मोटर या जो है आपका या पंप के बिना जो है वाटर को जो है एक लोअर पोजीशन से हायर पोजीशन पर डिस्चार्ज करने का काम करता है। तो इसका राइट आंसर है वो होगा आपका B. Next question, the hydraulic ram is a pump which work on the principle of. तो Hydraulic ram जो है एक पंप है जो कि इनमें से कौन से वर्किंग पे, वर्किंग प्रिंसिपल पे काम करता है? सेंट्रीफ्यूगल एक्शन पे, रेसिप्रोकेटिंग एक्शन पे, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट एक्शन पे, या फिर inertia force of water in a supply line. तो आपका जो Hydraulic ram है जो कि एक तरह से एक पंप का काम करता है, वो जो जिस प्रिंसिपल पे वो काम करता है वो आपका inertia forces of water in a supply line. तो राइट आंसर इज डी। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब चलते हैं next question, question number third. This is question number third. A hydraulic ram act like, जो Hydraulic ram है वो किस तरह से बिहेव करता है आपका? एक सेंट्रीफ्यूगल पंप की तरह, रोटरी पंप की तरह, रेसिप्रोकेटिंग पंप की तरह, या फिर एन इम्पल्स पंप की तरह। हमेशा ध्यान रखना हाइड्रोलिक जो रैम होता है हमारा वो आपका इम्पल्स जो आपका पंप है उसकी तरह बिहेव करता है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आपका डी आएगा। Next question, question number four. यहाँ पर दिया maximum impulse will be developed in a hydraulic ram when. जो मैक्सिमम इम्पल्स जो है आपका कब डेवलप होते हैं आपका Hydraulic ram के अंदर? जब the waste valve is close suddenly, supply pipe is long, supply pipe is short, ram chamber is large. आपका जो मैक्सिमम जो इम्पल्स, जो टाइड्स, जो आपका जो है हैमरिंग जो होती है वाटर की, जो वो मैक्सिमम आपका तब होती है जब वेस्ट वाल्व जो क्लोज होता है सडनली। तो right answer is A, the waste valve close suddenly. Right answer is A. Okay, next question, question number five. Hydraulic ram is a mechanical device for operating hydraulic crane, a pump that work on the principle positive displacement action, a pump which ensure considerably large supply of low pressure water, या फिर a pump that lifts small quantity of water to great heights from large quantities of water available at a small height. तो हाइड्रोलिक जैम जो आपका रैम है वो जो है आपका एक पंप है जो कि लिफ्ट करता है स्मॉल क्वांटिटी ऑफ वाटर को to a great height for a large quantity of water available at a small height. ठीक है ना, तो right answer is D.
Next question, question number six, which of the following are the component of hydraulic ram? Supply tank, air vessel, wall chamber, all all of these. तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका आपका डी, ऑल ऑफ these. ये सभी जो है आपका HYDRAULIC RAM के जो है कंपोनेंट हैं। इसका question number seven, which of the following are the silent feature of hydraulic ram? इनमें से कौन सी जो है साइलेंट फीचर है आपका HYDRAULIC RAM की? It is a quite simple device, it's operate automatically, it has a negligible running cost, या फिर ऑल ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर है ऑल ऑफ these. सभी जो है आपका आ, जो HYDRAULIC RAM है उसकी साइलेंट फीचर्स हैं। Okay, and next question, question number eight, hydraulic ram is self operated device, prime mover device, both A and B, या इसमें से कोई नहीं। जो HYDRAULIC RAM है आपका वो सेल्फ ऑपरेटेड डिवाइस है, क्योंकि उसमें हमारा कोई इलेक्ट्रिक मोटर नहीं होता है, और जो हमारा जो हमारा जो HYDRAULIC RAM है वो एक पंप की तरह खुद अपने आप ऑपरेट होता है विदाउट इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है ना। और वो वाटर को जो है आपका एक लोअर लेवल से हायर लेवल पे जो है लिफ्टिंग करने का काम करता है एक पंप की तरह। ओके, तो HYDRAULIC RAM जो आपको एक सेल्फ ऑपरेटेड डिवाइस है। तो अगर आप ऐसे आगे और भी टॉपिक्स को पढ़ना चाहते हैं या प्रीवियस टॉपिक्स को आप एज ई बुक की फॉर्म में आप पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी इस ई बुक को ले सकते हैं। तो ये हमारा वॉल्यूम वन है जो कि आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। इसमें आपका हाइड्रोलिक मशीन्स का पार्ट नहीं है, उससे पहले के जो आपके चैप्टर है, जैसे आपका इंट्रोडक्शन हो गया, आपका fluid mechanics है, hydraulics के साथ में जो आपका प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड हो गया, आपका प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट आ गया, फ्लूइड फ्लो हो गया आपका, तो वो उसमें जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सारे आपको इसमें मिल जाएंगे। हाइड्रोलिक मशीन में आपका जो है जैसे आपका टर्बाइन हो गया, पंप हो गया, हाइड्रोलिक मशीनरीज हो गई, तो उनका जो वॉल्यूम टू जब आएगा तो आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो अगर आप इन सभी टॉपिक को जो अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। ये बुक आपको अमेज़न पर मिल जाएगी और इस ई बुक का लिंक जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इस ई बुक को ले सकते हैं। इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे हमारी जो और भी ई बुक्स हैं जो कि आप जो है अमेज़ॉन से ले सकते हैं अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी के लिए, कैंपस प्लेसमेंट के लिए, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट के लिए और आपका इंटरव्यू की preparation के लिए। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो ई बुक है आपका mechanical companies technical interview question explanation, इस ई बुक में जो है मैकेनिकल की का जो कंपनीज हैं उनके प्रीवियस टाइम में जो ऑन कैंपस ऑफ कैंपस जो इंटरव्यूज़ हुए हैं उनकी क्वेश्चन साथ में उनके आंसर्स आपको मिल जाएंगे। तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपना ऑन कैंपस ऑफ कैंपस की preparation को आप बेटर कर सकते हैं।
इसके साथ साथ अगर आप एच पी सी एल के एग्जाम की preparation कर रहे हैं, बॉयलर टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं। इसमें प्रीवियस ईयर्स के जो है जो एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं वो इस ई बुक में दिए हुए हैं। इसके साथ साथ अगर आप जो है कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का सब असिस्टेंट इंजीनियर मैकेनिकल के लिए अगर आप preparation कर रहे हैं तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो हमने प्रीवियस टाइम में जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इस ई बुक में दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करके अपनी अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR की जो है ये ई बुक भी आपको अमेजोन पे मिल जाएगी। इस ई बुक में जो कम्प्लीटली ऑल इंडिया लेवल पे जो ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR exam का सिलेबस है वो आपको मिल जाएगा। साथ में जो है आपको प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए हैं ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR exam के पेपर में, तो वो आपको इसमें मिल जाएंगे। हाइड्रोलिक hydraulic मशीन वॉल्यूम वन के बारे में आपको बता चुका हूँ, तो इस ई बुक को भी आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ जो है थ्योरी ऑफ मशीन का जो सब्जेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहे ऑन कैंपस में आप बैठें या ऑफ कैंपस में आप इंटरव्यू दें या फिर किसी गवर्नमेंट एग्जाम को आप दें, तो थ्योरी ऑफ मशीन का सब्जेक्ट जिससे जो है क्वेश्चन उसमें ज़रूर आते हैं। तो हमने इसी बुक को लिखा है और इसी बुक में जो टोटल 500 एम सी क्वेश्चन हैं जिनको आप कर सकते हैं और preparation को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है आपको हमारी जो नेक्स्ट ई बुक है आपका मशीन डिज़ाइन की ई बुक मिल जाएगी, जो कि हर एक एग्जाम में मशीन डिज़ाइन से जो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका इंटरव्यू हो या फिर आपका डिज़ाइन फील्ड में हो या फिर आपका जो है गवर्नमेंट एग्जाम का कोई एग्ज़ाम हो, तो आपका जो है उसमें ज़रूर मशीन डिज़ाइन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसी बुक में टोटल 600 एम सी क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर वाइज दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चन को करके अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपको डी आर डी ओ की जो है ये टेक्निकल इंटरव्यू preparation के लिए आपको ये बुक मिल जाएगी। तो जो बच्चे बीटेक के बाद जो है डी आर डी ओ का साइंटिस्ट बी का एग्ज़ाम देते हैं, तो जो बच्चे रिटर्न क्वालिफाई करते हैं तो उनका उसमें इंटरव्यू होता है। तो प्रीवियस टाइम में जिसमें इंटरव्यू में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हमने इसी बुक में दिए हुए हैं। तो जो बच्चे ऑन कैंपस ऑफ कैंपस या फिर बीटेक के बाद साइंटिस्ट बी का जिन्होंने डी आर डी ओ में दिया है उनको इंटरव्यू की preparation करनी है, तो कोई भी जो इसी बुक को ले सकता है और अपने इंटरव्यू की preparation बेटर कर सकता है, क्योंकि इंटरव्यू में कहीं से कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो जितना मटेरियल मिल जाए वो कम है। ओके, इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे अगर आप जो है मेंटेनेंस टेक्नीशियन के एग्ज़ाम के लिए preparation कर रहे हैं एच पी सी एल कंपनी के लिए, तो आप इसी बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने ऑटोकैड किया है, अगर उसमें आप एज ए बिगिनर हैं या फिर एज ए इंटरमीडिएट या फिर आपको लगता है कि आप काफ़ी एक्सपर्ट हैं, आपको अच्छी तैयारी हो गई है, लेकिन आप मैकेनिकल के कंपोनेंट्स के मशीन के पार्ट्स के और अच्छे से ड्राइंग आप बनाना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो हमारी AutoCAD two D three D practice e book को आप ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो है आपको मैकेनिकल की जो मशीनरी है उनके कंपोनेंट, साथ में जो है आपको जो है ऑटोमोबाइल मशीन ऑटोमोबाइल के जो पार्ट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे, जिनके आप टू डी थ्री डी ड्राइंग बना के और अच्छे से अपनी प्रैक्टिस को आप कर सकते हैं।
इसके साथ साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो अगली बुक है how to prepare for getting your dream job, तो जो बच्चे डिप्लोमा बीटेक के हमारे फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, किसी भी स्ट्रीम से आप मैकेनिकल लेवल के हों या किसी भी अदर स्ट्रीम से हो, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं। आप कैंपस प्लेसमेंट को कैसे पा सकते हैं, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में अगर आप तो वहाँ कैसे preparation कर सकते हैं, अगर गवर्नमेंट जॉब की आपको तैयारी करनी तो उसके लिए आप कैसे कर सकते हैं, तो इस ई बुक में अच्छे से दिया हुआ है। तो ये बुक जो हमारी इंग्लिश एडिशन में भी अवेलेबल और ये बुक हमारी हिंदी एडिशन में भी अवेलेबल है। आप दोनों में से हिंदी इंग्लिश में आप लेना चाहें तो आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं। और आपको एक बात बताना चाहें कि एवरी संडे को जो हम मैकेनिकल कोर, मैकेनिकल कोर कंपनी का जो है इंटरव्यू जो है आपके सामने लाएंगे, जिसमें कि हम जो है आपके सामने जो मैकेनिकल की जो कोर कंपनीज है उनके जो है इंटरव्यू चार राउंड में, टेक्निकल राउंड में या फिर उनका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है तो हम आपको बताएंगे। तो हमारे यूट्यूब चैनल पे मोर देन 40 प्लस कंपनीज़ के जो हैं आपको टेक्निकल इंटरव्यू, एचआर इंटरव्यू और उनका सिलेक्शन प्रोसीजर आपको मिल जाएगा। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, काफ़ी सारी कंपनीज़ का हमने दिया हुआ है। और अभी लास्ट संडे जो गया उसमें हमने जो है आपका किर्लोस्कर ब्रदर्स लिमिटेड कंपनी का जो मैकेनिकल का जो आपका टेक्निकल इंटरव्यू है उसी क्वेश्चन आपके सामने रखे। कमिंग संडे फिर हम किसी न किसी कंपनी का जो है आपके सामने जो है उसका इंटरव्यू, उसका एचआर इंटरव्यू, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर हम आपको डिटेल में बताएंगे। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल्स में जो है हमारी वीडियोस को शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। Okay, thank you.